आजकल अंतर्राष्ट्रीय cricket में भी अजीबोगरीब स्थिति है कि जो टीम जाती है कहीं बाहर खेलने के लिए तो जो होस्ट नेशन होता है अपने पसंद की विकेट बनाता है। हालांकि ये बात बहुत पुरानी है, लेकिन अब पिच का पेच कुछ ऐसा बदला है कि आखिरी क्षणों में भी जो मेजबान टीम है उसका अधिक से अधिक फायदा उठाने की कोशिश करती है। अब बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी को ही लीजिए, ये 9 तारीख को मुकाबला शुरू होने वाला है नागपुर के Vidarbh Cricket Association मैदान में, और यहाँ पर जो पिच तैयार की गई थी वो आखिरी क्षणों पर बदल दी गई, पिच का मिजाज बदल दिया गया, क्योंकि यहाँ पर रेड सॉइल यानी लाल मिट्टी की जो पिच होती है उसका इस्तेमाल किया जा रहा था। यहाँ बाउंस भी था और बाउंस के साथ साथ तेज गेंदबाजों के लिए मदद भी थी, लेकिन आखिरी क्षणों पर Rahul Dravid जो भारतीय टीम के कोच हैं, उन्होंने इस पिच की नेचर को बदलने के लिए फरमान सुना दिया और उन्होंने कहा कि उन्हें ये पिच नहीं चाहिए, बल्कि इसके साथ में जो पिच है उसका निर्माण किया जाए नए सिरे से, और उनको वो पिच चाहिए। और वो ऐसी पिच है जो turning track है, और turning track होने के साथ साथ पहले दिन से ही गेंद वहां पर स्पिन लेगी। इस ऐसा पहले भी होता रहा है। 2004 का वो लम्हा याद कीजिए जब Australia की टीम भारत आई थी और एडम गिलक्रिस्ट टीम के कप्तान थे और नागपुर में टेस्ट match शुरू होने वाला था। सौरभ गांगुली ने आखिरी क्षणों में बिल्कुल इसी अंदाज में जैसे Rahul Dravid ने अभी फरमान सुनाया है, ऐसा ही फरमान सौरभ गांगुली ने सुनाया था और पिच को आखिरी क्षणों में बदल दिया गया था। और वो खुद नहीं खेले थे उस match में, लेकिन Rahul Dravid को कप्तानी करनी पड़ी थी उस match में। और आपको याद दिला दें कि वो मुकाबला Australia ने जीता था। तब उनकी तरफ शेन वार्न हुआ करते थे। शायद बहुत ज़्यादा पिच का मिजाज जो है बदलने की कोशिश थी कि यहाँ मध्यम गति के तेज़ गेंदबाजों के लिए भी अवसर रहे, और लेकिन उसका फ़ायदा उठाया Glenn McGrath ने और साथ ही गिलेस्पी ने। गिलेस्पी ने उस मुकाबले में कुल मिलाकर 9 विकेट हासिल किए थे, जबकि मैकग्रा ने 5 विकेट हासिल किए थे दोनों पारियों में। तो इस तरह से पिच का मिजाज बदलना आखिरी क्षणों में कई बार बहुत आत्मघाती साबित होता है। और पिछले दिनों आपको याद होगा लखनऊ में टी ट्वेंटी मुकाबला खेला गया था, जहां न्यूजीलैंड और भारत के बीच वो match था जिसमें 101 रन निन्यानवे रन बनाए थे 8 विकेट के नुकसान पर न्यूजीलैंड ने पहले बल्लेबाजी करते हुए, और वहीं भारत ने 101 रन 4 विकेट के नुकसान पर बनाकर मुकाबला जीता था, और वो भी अंतिम पूर्व गेंद पर match का फैसला हुआ था। पिच को लेकर बहुत आलोचनाएं हुई थी और यहाँ तक कि pitch curator की नौकरी भी चली गई थी, लेकिन वहां पर भी आखिरी क्षणों में Rahul Dravid और हार्दिक पांड्या ने जो है ये सलाह दी थी, सलाह का निर्देश दिया था कि हमें ये पिच नहीं चाहिए, हमें दूसरी पिच चाहिए। और आनन फानन में 3 दिन में वो पिच तैयार की गई और उसका जो हश्र हुआ वो आपके सामने है, और वो आलोचनाओं के केंद्र में आ गई, क्योंकि टी ट्वेंटी cricket में अगर 100 रन चेज करने में भी अगर आपको पूरे 20 ओवर लग जाएं, अंतिम पूर्व गेंद पर match का फैसला हो, तो उससे क्रिकेटर्स के साथ साथ हतोत्साहित होते हैं दर्शक भी। लेकिन उसमें pitch curator क्या करेगा जब उसको आप समय ही बहुत कम देंगे। और यहाँ भी कुछ कुछ नागपुर में ऐसी ही स्थिति पैदा हो गई है।
आप क्या सोचते हैं आखिरी क्षणों में इस तरह से पिच के बर्ताव को बदलने की जो मुहिम या ये, ये कहिए जो निर्देश दिया गया है Rahul Dravid द्वारा, टीम के कोच द्वारा, उससे आप कितने इत्तेफाक रखते हैं, कितना खेल भावना के इसे विपरीत मानते हैं? अपनी राय हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर दें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें। नमस्कार।